है एलो स्ट्टूरेंट्स हम इस व्यूडिया आपकी 15.2 को स्ट्राट करेंगे तो हम से पहले कुछ पिशिक चीज़ा है वह जानते हैं पहले इसक्साइज के ताम पहले जानते हैं करते हैं परपेंडिगुल बाइसेक्टर ठीक है यादे एक लाइन वीच परपेंडिगुल कोुह पार्ट बाइसेक्टर है अगर्फ अगर स्टब्सेंटोएकर पार्त में में घञाएं तो उसे तब क्या करता हैं पर फद्टिगुलालाइसेक्टर करते हैं आप sir touch इमें लाइसेजिए में गını घ। जैसे इस विगर में अमैं ए पी 90 दिग्री यह ठीक है यह होता है परपेंड़िक्लार बाइसाट भाइसे ऑब अब आटाइट डूब और परपेंडी कुलर ऐड़ डाइन पर परपेंडी कुलर एक अपॉरंट गिवें ऑन दलाइस एंगल आप 90 दिग्री एड़ दफियों न एक लाइन पर दिगरी का एंगल ड्रो करते हैं यह पी क्यूप है एक यूओ यह लाइन ड्रो कि यह 90 डिगरी एंगल बनाके ठीक है अब आता है हमारा तू दो परपेंडिकलर टू गिवन लाइन फॉं पॉइंट लाइं आउटसाइड दर मैं ठीक है यह हम एक्जांपल के थूद्हू समझते हैं जो परपेंडिकलर फॉम ए आउटसाइड दर लाइन जैजमन पी क्यूंप से बहार जा दिए एक लाइन कीजन मान लेंगे outside of PQ जैसे इस तरह माना आए गया है इस टेप तो मैं टेकिंग आ है यह को सेंटर मानते हुए एंस्ट्यूटेबल रेडियस कुछ रेडियस लेके एक तो मान के है इसकी रखकर एक आर्क लगाएंगे इस तरह से विशल रधियस सेंटर मानेंगे यहां इस्टेंगे इस नीचेकी तरफ इस तरफ कट्पर 2004 कות सी एक तरह से और याईस डिन दोनों कट को मिला देंगे तो जो मारे पर्पेन्डिफुलब बाइसेक्टर वह रो होजाएगा ठीक है तो हम एक साइस को अब स्टार्ट करते हैं 15.2 जो झूट और किन एक्साइब 15.2 कोछिशन वां एन लाइन सेजमेंट एब एक लाइन सेजमेंट वो और थिक्टर परफेंडिवर बाइसेक्टर ठीक है तो हमें पहले क्या करना यह वी डो नहीं है कितनी संटीमेटर के 6.5 सेंटीमेटर की कि हुआ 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 है इस लाइन से आधी से ज्यादा दूरी कवर लेंगे ठीक है एक और इधर लगाएंगे एक और इधर बी को सेंटर मानते हुए एक और एक को सेंटर मानते हुए एक और इधर और दोनों आर्कों को मीट कर देंगे आपस में तो यह प्रपेंडिग्र बाइस सेक्टर हो जाएगा यह दोनों आर्क का आपस में मिला देंगे ठीक है यह मैं प्रपेंडिग्र बाइस तो यह क्या ओ सेंटर माल नहीं आप है तो ए ओ क्या है यह हो बरावर है ओ बी के आपको इस्टेप खुल लिखने पहला आपने क्या किया था अब भी 6.5 cm की दोगी थी आप देखो इस्टेप वन ए लाइन सेजमेंट ए नहीं और ट्रो एंट्रो और लाइस सेजमेंट ए बी वाइस पाइस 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 सेंटिमीटर ठीक है थेक है थेन नमर सेगें टेक सेंटर ए टेक है सेंटर ए को सेंटर मानते हुए द्रो एंड आर्क एंड आर्क इससारर आर्क एंड न eer थात्व और एंड ए थेन लाइस टेक के लाइस सेंटए अगें अगें इस्टेप तरी देन पॉइंट इधा पर एक्समाल लेते हैं वाई देन जोईन यहाब लेते हैं ड्रो एन आर्क अगें एक्स एंड वाई यहाब लेते हैं आर्क ओन एक्स एंड वाई ठीक है जोईन एक्स एंड वाई तो क्या हो जाएगा ओए बरावर ओवी हो जाएगा ठीक है इस तरह सारे आपको इस्टेप लिखने होंगे खुदी साव इस्टेप एक जैसे होंगे अच्छ नंबर सेकेंड देखां दो दो करना है 4.8 cm दे रहे हैं विल्कुल सेम फर्स्ट कोशन की तरह है ठीक है ड्रो और लाइन ए भी हमें एक लाइन भी तरह कि टेक आप पॉइंट पी और एक पॉइंट देदें उसके ओपर पींड्रो आ लाइन सेजमेंट ठोपी परपेंडिकुलर टू अब पी को परपेंड परपेंडिकुलर टूर करना है तो तीसरा कोशन है हमने क्या है एक लाइन डूर नहीं पहले है ठीक है और लाइन डो कर लिए पी इस तरह यह था परपेंडिकुलर बाइस सेक्टर टूर नहीं के लिए इससे आधिस ज्यादा की दूरी लाइंगे जिसमें आप पहले कुछ सब्सक्राइब करना प्रोसेस इसमों को डिस्टेंस नहीं तरखी इसलिए एक और किदर एंडेन सेकंडर किदर अब आर को को मिला देंगे यह मिला दिया हमने तो यह पॉइंट पी माना यह लाइन एवी मानली जैक्स और वाई मानली है ठीक है कि आपको यह पर्पेंडिकुलर बाइसेक्टर हो गया आपको इसे खुद दिखने हैं जैसे मैंने आपको पहले कोशन में लिखाए है कि पॉइंट इस तरह ही बिल्कुर सेम और कोशन है आपको यह खुद करने है ठीक है थैंक्यू फ्रेंड्स आपदर खथनाा प्वांस अप्रेंडिकुलर नह्या आपको यह तरह है कि अापकी पुद करया दो maidी डीके सेम में है है आपको यह ऊव्र्डस